Hello dear students, welcome to my channel Education Simplified by OCDC. This is Vinod Kumar Garg. So so, अगर आप प्रेपरेशन कर रहे हैं medical social worker की पोस्ट के लिए, एग्ज़ाम के लिए, जो कि लेना है पीजीआई ने, जब आप किसी भी इंस्टीट्यूट की अगर medical social worker की पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। तो इस वीडियो में आपको देने जा रहा हूँ कुछ डेमो क्वेश्चंस, कंप्लीट नोट्स अगर आप परचेज़ करना चाहते हैं तो आपको nine eight seven six three seven one seven double eight पे संपर्क करना है। सो, शुरू करते हैं question number one, what is crisis situation. किसी एक पेशेंट के लिए क्राइसिस सिचुएशन क्या होती है? बहुत बुरे हालात जो होते हैं उसको हम बोलते हैं crisis. Okay, it is the perception और experiencing of an event और situation as intolerable difficulty that exceed persons current resources and coping mechanism. कि जब कोई पेशेंट, जब कोई पीड़ित कोई ऐसी आ, ऐसे दौर से निकलता है, गुजरता है कि जब उसके पास जितने भी रिसोर्सेज हैं, जितने भी उसके स्रोत हैं, जितना भी उसके पास बीमारी के साथ फाइट करने का जो मैकेनिज़्म होता है, अगर उसकी कैपेसिटी ख़त्म हो जाए, कैपेसिटी से एक्सीड हो जाए, उसका जो दुख है, जो तकलीफ़ है उसको, अगर वो बहुत ज़्यादा हो जाती है उसकी आ, सहन करने की कैपेसिटी से, तो हम उसको बोलते हैं क्राइसिस सिचुएशन। ओके, अब क्वेश्चन नंबर टू है हमारा, which of the following is the type of crisis. निम्नलिखित में से क्राइसिस की कौन सी टाइप है, कौन सी किस्म है? तो पहला है डेवलपमेंटल क्राइसिस, दूसरा है सिचुएशनल क्राइसिस, तीसरा है एडवेंशियस और सोशल क्राइसिस, एंड फोर्थ है ऑल ऑफ these. तो इसका राइट आंसर आएगा all of these. Developmental crisis होता है जब विकास होता है, किसी का डेवलपमेंट होता है, तो उसके दौरान किसी स्टेज के ऊपर आके विकास रुक जाए तो उसको डेवलपमेंटल क्राइसिस बोलेंगे। सिचुएशन होता है किसी खास हालात में, किसी खास सिचुएशन में अगर कोई बुरा दौर आ जाए तो उसको क्राइसिस, सिचुएशनल क्राइसिस बोलते हैं। इसी तरह एडवेंशियस या सोशल, सामाजिक तौर पे जब समाज में आपके कोई आ, आपका जो इमेज होते हैं समाज के अंदर, उसका कोई नेगेटिविटी हो जाए, कोई नुकसान हो जाए, तो उसको बोलते हैं सोशल क्राइसिस। अब बात करें क्वेश्चन नंबर थ्री की। तो क्वेश्चन नंबर थ्री हमारा है which of the following is sign और सिम्टम ऑफ क्राइसिस। किस कैसे पता चलेगा कि किसी इंसान को कोई जो उसका दौर है वो क्राइसिस का दौर चल रहा है, वो बुरे हालात से निकल रहा है, तो उसको क्या होएगा? ऑप्शन वन है एनजाइटी, मतलब उसको चिंता रोग होएगा। ऑप्शन टू है हाइपर एक्टिविटी एंड विदड्रॉल, मतलब उसकी ज़्यादा एक्टिविटी होगी, बॉडीली एक्टिविटी। और विदड्रॉल का मतलब होता है कि वो किसी से कट ऑफ हो जाएगा, वो किसी लोगों के अंदर विचरेगा नहीं, लोगों के साथ इंटरेक्शन नहीं करेगा। तीसरी ऑप्शन है डिप्रेशन होएगा उसको, डिप्रेशन एंजाइटी दोनों होएँगे। एंड फोर्थ ऑप्शन है ऑल ऑफ these. तो आंसर आएगा ऑल ऑफ these कि जो एंजाइटी है, हाइपर एक्टिविटी है या फिर विदड्रॉल है या डिप्रेशन है, ये सभी सिम्टम होते हैं, सभी लक्षण होते हैं कि कोई इंसान एक बुरे दौर से निकल रहा है, यानी कि वो क्राइसिस में है। क्वेश्चन नंबर फोर हमारा है, which factor influence the normal resolution of crisis. Normal resolution का मतलब होता है कि हम क्राइसिस के साथ फाइट करके उसमें से बाहर निकल के हमारी नॉर्मल लाइफ में वापस आए। ओके, तो उसमें क्या क्या होता है? पहली ऑप्शन है relationship between event and feeling, कि आपके साथ जो भी घटना हुई है और आप उसके बारे में क्या महसूस कर रहे हैं, दोनों के बीच का जो रिलेशन है वो अफेक्ट करता है कि हम किसी इवेंट से अगर हम दुखी हैं, अगर हम नेगेटिविटी फील कर रहे हैं तो उसे वापस निकलेंगे या नहीं निकलेंगे। नेक्स्ट है availability of the support system, कि जब हम किसी क्राइसिस में होते हैं तो हमारे पास कितने, कितना सपोर्ट सिस्टम है, हमारे पास उस सिचुएशन से निकलने के लिए किस किस की सपोर्ट अवेलेबल है। तीसरी ऑप्शन है अवेलेबिलिटी ऑफ कोपिंग मैकेनिज्म, कि किस तरीके से हम बाहर निकल सकते हैं किसी बुरे दौर से, तो उसको बोलते हैं availability of coping mechanism. Fourth option है all of these and fifth option है ए एंड सी। तो राइट आंसर आएगा option D all of these. Question number पाँच। क्वेश्चन नंबर पाँच हमारा है when a client repress and push out of unconsciousness the incident and emotion associated with it is called. मतलब जब कोई क्लाइंट किसी अपने चेतन मन से किसी इवेंट को बाहर फेंकता है और उसके बारे में आ, सोचता नहीं है, ठीक है, उसको भूलने की कोशिश करता है ताकि मैं उस सिचुएशन से बाहर निकल जाऊं, तो उसको क्या बोलेंगे? तो इस तरह के रेजोल्यूशन को बोलेंगे सूडो रेजोल्यूशन, क्योंकि वो चीज़ एक्चुअल में नहीं भूला, उसने सिर्फ अपने कॉन्शियस माइंड से ख़त्म किया है, लेकिन कहीं ना कहीं वो हालात, वो सिचुएशन उस पर्सन को दोबारा से आ, किसी नेगेटिविटी में ले जा सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है when a client employ maladaptive mechanism to the incident he she does not accept loss and keep remembering. कभी ऐसा होता है कि कोई पेशेंट किसी दुर्घटना को भूलता नहीं है, भूलने की कोशिश भी करेगा तो भी भूलता नहीं है, बार बार उसको याद करता है, ठीक है, तो उसके बिहेवियर को हम माल अडेप्टिव बिहेवियर बोलेंगे। मतलब एक ऐसा बिहेवियर कि वो उसको ठीक होना ही नहीं चाहता वो पेशेंट, ठीक है, तो उसको बोलेंगे अनसक्सेसफुल रेजोल्यूशन। वो हमेशा ठीक होने में असफल रहेगा, वो कभी पेशेंट ठीक नहीं होगा। Question number seven, which of the following is the aim of crisis intervention.
Question number seven हमारा है which of the following is aim of intervention. जब क्राइसिस के दौरान हम कोई इंटरवेंशन करते हैं तो उसका क्या एम होता है, क्या मंतव्य होता है। पहली ऑप्शन है to provide correct cognitive perception of the situation, कि किसी इंसान को हम प्रॉपर समझाते हैं, उसको उसके दिमाग से समझाने की कोशिश करते हैं कि जो भी वो हालात से निकल रहा है पर्सन, जिस सिचुएशन में वो है, तो उसकी क्लियर पिक्चर क्या है। दूसरी ऑप्शन है to assist the individual in managing the intense and overwhelming feeling, मतलब वो व्यक्ति, वो पर्सन, वो पेशेंट जो भी फील कर रहा है, नेगेटिव फीलिंग उसके अंदर आ रही है, तो हम उस इंडिविजुअल को असिस्ट करेंगे किसी थेरेपी के थ्रू कि वो जो उसकी भावनाएँ हैं, जो उसकी फीलिंग्स हैं, उसको कैसे मैनेज करना है। नेक्स्ट है to encourage the person to focus one implication at a time. हम उसको एनकरेज करेंगे कि एक सिचुएशन को एक ही टाइम पे ठीक किया जाए, ज़्यादा सिचुएशन में वो पर्सन अपने आप को कंफ्यूज ना करे। और फोर्थ ऑप्शन है ऑल ऑफ these, तो आंसर है इसका all of these. Question number eight, what are the seven stages of seven stage crisis intervention model. ये एक मॉडल है जिसके थ्रू हम पेशेंट को उसके जो क्राइसिस होता है उसमें से बाहर निकालते हैं। तो उस मॉडल की सात स्टेजेस होती हैं, तो वो सात स्टेजेस कौन सी हैं। नंबर वन है plan and conduct a crisis assessment. पहले हम असेस करेंगे, जांचने की कोशिश करेंगे कि जो पेशेंट है वो किस क्राइसिस में है, एक्चुअल में उसका क्या रीज़न हो सकता है, क्या उसके कॉज हो सकते हैं, ठीक है। तो उसमें हम पहले प्लान करते हैं, योजना बनाते हैं और फिर उसको असेस करते हैं। सेकंड है इस्टेब्लिशमेंट ऑफ रेपो, कि हम उस क्लाइंट के साथ रेपो बिल्डिंग करेंगे। जो भी काउंसलर होता है, जो थेरेपिस्ट होता है, वो अपने एक अच्छे संबंध को स्थापित करता है क्लाइंट के साथ। तीसरी ऑप्शन है आइडेंटिफाई द मेजर प्रॉब्लम, फिर हम उसके बिहेवियर में सबसे जो बड़ी समस्या होती है उसको फाइंड आउट करेंगे। फोर्थ है deal with feelings and emotions, जो भी क्लाइंट है उसकी क्या फीलिंग है, क्या उसके इमोशंस है, उसके साथ डील करेंगे। नंबर फाइव पे हम करेंगे generate and explore the alternative, हम उस पर्सन को ऑल्टरनेटिव बताएँगे क्राइसिस से बाहर आने के, क्राइसिस के साथ फाइट करने के। सिक्स्थ है development formulate and action plan, हम उसको एक एक्शन प्लान बना कर देंगे कि कैसे हम सिचुएशन के साथ फाइट कर सकते हैं और क्राइसिस से बाहर आ सकते हैं। उसके बाद है एस्टैब्लिशमेंट फॉलो अप प्लान, तो एक क्लाइंट को अगर अगर हम ठीक कर देते हैं तो कुछ दिन बाद उसका फॉलो अप भी करना ज़रूरी होता है ताकि वो दोबारा किसी क्राइसिस में ना जाए। तो एक ऐसा एग्रीमेंट भी होता है कि वो कितने दिन बाद फॉलो अप के लिए हमारे पास आएगा। सो ये होती है सात stages of seven stage model.
क्वेश्चन नंबर नाइन हमारा है, which are the technique of crisis intervention. क्राइटर, crisis intervention में कौन-कौन सी टेक्निक्स होती हैं? तो इसमें आएगा हमारा सबसे पहले नंबर वन कैथार्सिस। तो कैथार्सिस में क्या होता है, बेसिकली कैथार्सिस में क्या होता है कि जो पेशेंट होता है, जो उसके, जो उसके अंदर नेगेटिव फीलिंग्स होती हैं, जो भरा पड़ा होता है फीलिंग के साथ, तो उसको उसकी फीलिंग्स को रिलीज़ करना होता है ताकि वो थोड़ा हल्का हो जाए, खुश हो जाए, ठीक है। वो अपनी, अ, जो भी कुछ सुनाना चाहता है कि वो उसके साथ क्या-क्या बीत रही है, तो उसको हम क्राइसिस, अ, कैथार्सिस बोलते हैं। सेकंड है clarification, encourage the patient to express more clearly event. मतलब वो एक्चुअल में उसके साथ क्या-क्या, अ, उसको लग रहा है कि उसके साथ क्या-क्या हो रहा है, वो क्लियर कट हमारे को बता सके, बहुत स्पष्ट तरीके से बता सके, ठीक है। तो ये सेकंड स्टेप होता है क्लैरिफिकेशन। थर्ड होता है मैनिपुलेशन। हम पेशेंट के ही इमोशन को, पेश-, पेशेंट की जो विशेज़ होती हैं या फिर उसकी वैल्यू जो होती है, हम उसी का पेशेंट को बेनिफिट दिलाने के लिए हम यूज़ करते हैं एज ए थेराप्यूटिक प्रोसेस, ठीक है। जो उसके इमोशन होते हैं पेशेंट के, उसी के अंदर हम मैनिपुलेट करते हैं और उसको थेराप्यूटिक प्रोसेस में लेके जाते हैं ताकि वो जो क्राइसिस के अंदर से यूज़ रहा है, क्राइसिस के साथ लड़ रहा है, तो क्राइसिस से हम उसको बाहर निकालें उसी के इमोशन को यूज़ करके। क्वेश्चन नंबर फोर है री इन्फोर्समेंट ऑफ बिहेवियर। जब वो पेशेंट कोई अच्छा बिहेवियर करेगा खुद के प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, तो हम उस बिहेवियर को री इन्फोर्स करेंगे। मतलब हम उसको, अ, जैसे यहाँ पे giving the patient reinforcement to the adaptive behaviour, अगर वो अच्छा बिहेवियर करता है तो री इन्फोर्समेंट में हम उसको कोई प्राइज़ दे सकते हैं, ठीक है, ताकि वो अच्छा बिहेवियर कंटिन्यू करे। नेक्स्ट है सपोर्ट द डिफेंसेस। अगर वो अपने डिफेंसेस के लिए कुछ अच्छा करता है, जैसे कोई एक्सरसाइज करता है, तो हम उसको एक्सरसाइज करने में सपोर्ट करें, ठीक है। अगर वो कुछ अनहेल्दी करता है तो अनहेल्दी करने के लिए हम उसको डिस्करेज करें। ऐसे ही नेक्स्ट आता है इंक्रीज सेल्फ एस्टीम। हम पेशेंट के सेल्फ एस्टीम को इंक्रीज करने की कोशिश करें, ठीक है, ताकि वो अपनी जो अच्छी फीलिंग्स है, जो नॉर्मल फीलिंग्स होती है किसी इंसान की, उसमें वापस आ सके। सेवन है एक्सप्लोरेशन एंड सोल्यूशन। हम उसको एक्सप्लोर करें कि उसकी जो प्रॉब्लम है उसके हमारे पास क्या-क्या ऑल्टरनेटिव ट्रीटमेंट प्लान्स हैं, क्या उसका सॉल्यूशन है, ठीक है। तो हम उसकी इमीडिएट जो प्रॉब्लम होती है उसको सॉल्व करने के लिए जो भी ऑल्टरनेटिव होते हैं उसको एक्सप्लोर करते हैं पेशेंट के सामने, उसको बताते हैं कि ये ये ऑप्शंस हैं हमारे पास, ठीक है, तो उसमें पेशेंट चूज़ कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which one of the following is type of crisis inventory centre, invention centre, sorry.
तो क्राइसिस इंटरवेंशन सेंटर का मतलब क्या होता है कि जो पेशेंट क्राइसिस में होता है, जो एक बुरे हालात में होता है, तो वो कहाँ कहाँ से अपनी कोई थेरापेटिक इलाज करा सकता है, ट्रीटमेंट ले सकता है। तो उसमें आंसर है, पहली ऑप्शन है VCT, voluntary counselling and testing centre होते हैं ये, ठीक है। वॉलंटरी काउंसलिंग मतलब पेशेंट अपनी इच्छा के अनुसार काउंसलिंग करवाने जाता है काउंसलर से, और वहाँ से वो अपना टेस्ट भी करा सकता है, किसी मेंटल टेस्टिंग करा सकता है। नेक्स्ट ऑप्शन है रिहेबिलिटेशन सेंटर, यहाँ पे पुनर्वास बोलते हैं इसको, ठीक है, हिंदी और पंजाबी में। रिहेबिलिटेशन सेंटर का मतलब होता है कि जहाँ पे पेशेंट को उसके नॉर्मल कंडीशन ऑफ लाइफ में वापस लेने लेके आने का जो है प्रोग्राम होता है एक, ठीक है, उसको बोलते हैं रिहेबिलिटेशन प्रोग्राम। सी है मेंटल इंस्टीट्यूशंस, बहुत सारे ऐसे इंस्टीट्यूट्स होते हैं जहाँ पे मेंटल जो इलनेस होती है पेशेंट की वहाँ उसको ठीक किया जाता है। एंड फोर्थ ऑप्शन है ऑल ऑफ दीज, तो ये सभी सेंटर हैं जहाँ पे इंटरवेंशन दी जाती है पेशेंट को ताकि वो पेशेंट अच्छे से आ, किसी भी स्ट्रेस के साथ, किसी भी नेगेटिव क्राइसिस के साथ अपने आप को आ, लड़ने के लिए योग्य बना सके, ठीक है, कंपेटिबल बना सके। सो इस तरह की कॉम्पिटेंसी पैदा करना पेशेंट के अंदर कि वो खुद ही अपनी जो मेंटल प्रॉब्लम या मेडिकल प्रॉब्लम है उसके साथ फाइट करता हुआ अपने आप को दोबारा नॉर्मल लाइफ में वापस लेके आ सके, तो उस तरह के सेंटर्स को हम बोलते हैं crisis intervention centre. So this was all about the video about the topic of medical social worker. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे ये, इनकी आने की बहुत बहुत प्रोबेबिलिटी होती है। तो कंप्लीट कोर्स परचेज कर सकते हैं मेरा पीडीएफ की फॉर्म में और वीडियो की फॉर्म में। तो उसके लिए आपको कंटेक्ट करना है nine eight seven six three seven one seven double eight पे, और बहुत ही कम फीस पे आप ये कोर्स परचेज़ कर सकते हैं और medicalsocial worker एग्ज़ाम में सक्सेस प्राप्त कर सकते हैं। Thank you, thanks for watching.